पूरी निग्रानी रखरी ताकि कोई भी यहां पर ना हो यह सुनिशित किया जा सके और यही कारण है कि पुलिस प्रशाशन लगातार गस्त पे है इंडियारत की टीम द्वारका के अलग-अलग हिस्सों में इस्वक मौझूद है ताकि अगर कहीं जलजमाओ की स्थिती होती है जामनगर से बड़ी खबर कल रगा 12 बजे तक उड़ानों पर रोक लग चुकी है तो सिर्फ एमर्जेंसी यानि की जगों पर शिफ्ट भी किया जा चुका है समंदर में हलचल बहुत ज़ादा हाई टाइट्स देखने को मिल रही है और खास करके जखाव पोर्ट वो इलाखा पूरी तरीके से खाली करा लिया गया है लोगों को सुरक्षित अस्थानों पर शिफ्ट किया जा चुका है एक लाग से जादा ऐसे लोगों की संख्या जो इन तटिया इलाकों में रहते थे जिन्हें दूसरी जगों पर शिल्टर होम्स में शिफ्ट किया गया उसमें फिलाल कोई रहत मिलती नजर नहीं आ रही है और जो अन आने वाले कुछ घंटे हैं वो और भी ज़्यादा निडनायक हो जाएंगे और भी ज़्यादा लोगों को जो एक में लोटने में कितना पैसे इस तरीके की अगर फ्लड यहाँ पर रह जाएगा तो लोगों को दिक्कत होगी कितनी वक्त के बाद सब कुछ एक नॉर्मल फिर से लोग अपनी लाइफ यहाँ शुरू कर सकते हैं जो लोग यहाँ पर रह रहे हूं एक लाफ लोगों की जिद्दिगी के बार में बात करें जखाओ पोर्ट से टकराते ही हवाओं की रफ्तार तूफानी हो जाएगी इस दौरान करीब 150 क्लोमीटर प्रते घंटे से समंदर आज गरज रहा है तूफानी हवाओं ने तबाही का ट्रेलर दिखाना शुरू कर दिया है महातूफान जैसे जैसे समंदर के सीने को चीरते हुए आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे गुजरात के तटी आलाकों में हालात खौफनाग बनते जा रही है अरब सागर से उठा महातूफान वे परज़ॉए गुजरात के कच्छ और सौराश के करीब पहुंच चुका है मौसम विभाक के मताब एक वे परज़ॉए जगहाउ तट से महस कुछ मील दूर रह गया है माना जा रहा है कि आज दोपेर तीन बज़े से लेकर चार बज़े के बीच वे परज़ॉए लेंडफॉल करेगा इंसानों के लिए काल बन चुका यह महातूफान किस कदर कहर बरपाएगा उसका मंज़र अभी सही देखने लगा है और यह लहरे अब और उची उची उठनी शुरूब यहाँ पर सूरी की केड़े जो है आ गई है पहले बहुत ज़्यादा क्लावडी वेदर था और अब फिर से सूरी की केड़े आ गई है यह सब कुछ जैसा मैंने कहा कि विपरजॉए तूफान का असर ही है कि विपरजॉए तूफान का क्या असर देखने को मिल रहा है जे बिलकुल मैं फिलाल कड़ी हूँ गेटवे आफ इंडिया की निस्तिक और हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है वो समंदर जो है वो काफी उपान पर बैते हुए नजर आ रहा है समंदर जो है उसमें लहरे काफी तेज है क्योंकि हाई टाइट जो है वो साड़े दस बचे की है जिसमें 4.1 मीटर वक्त करीब आएगा और जो चक्रवाती तुफान है ये मांड़ी से होता हुआ और जब ये आगे पाकिस्तान बौडर की तरफ आगे बढ़ेगा तब यहां के हालात और भी जादा खराब होने की संभावगा है अभी फिलहाल हालात ऐसे हैं कि आप यहां पे खड़े नहीं हो सकते हैं समुत्र में बहुत जादा जो लहरे हैं उफान मार रही है कोई भी आम आदमी तो छोड़िये कोई पेशेवन वच्वारा भी इस वक्त समुत्र के अंदर जाने की हिमाकत नहीं कर सकता है और कोई जान बूच के इस तरह का एड़चर ना करे इस बात को सुनिश्चित करने के लिए जो जिला परिशासन है और अंडियरफ की टीम है वो जितने भी कॉस्टल लाइन है वहाँ जाजाकर यह सुनिश्चित कर रहे हैं कि जो लोग है वो अपने खहरों में रहे ना कि समुत्र के यह जो बीच्न होते हैं तो समुत्र से टक्राती होई लहरे करे जो ।ो सम दू Lindsey की दूले हैं उट्ख है वो कि न बाताने के लिए काफि हैं और स्तर है कि तो तुफान है वो कितना तेजी से अपना विक्राल रूप धरता जा रहा है बिल्कुल हाला तभी और और बत्तर होंगे थोड़ी देर पहले कि यहां की सिफ्वाइब करें लैंड करें लैंड करेंगा गुजरात में 74,000 से जाएंगे तो लोगों तक यहां की सिटी के बारे में बताना ताकि लोग साउधान हो जाएं लगातार हम जो कैभी रेख रहना है तो तो कैसे रहेंगे आप अपने घर पर रहकर साउधानी पुरूआ का लग रह सकते हैं आप अपने घरों में जबनेखे होंगे तो बहाब